नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू किया है Khabron Ke Piche. रात के ठीक 9 बजे हैं और एक नई कहानी लेकर, अपराध की दुनिया की एक कहानी लेकर हम आपके सामने हाजिर हुए हैं। Khabron Ke Piche में हम कही अनकही कहानियां ही बताते हैं। तो देखिए, हमारे कई दर्शकों ने दर्शकों की बात सुननी पड़ती है। कई दर्शक पिछले कई दिनों से कह रहे थे Samastipur की कोई कहानी आप नहीं सुना रहे। देखिए, Samastipur के अंडरवर्ल्ड, Samastipur के गैंगस्टर और गैंगवार की कई कहानियां हम पहले ही सुना चुके हैं। आप Khabron Ke Piche के पुराने वीडियोस को देख सकते हैं। लेकिन जब हमने दर्शकों की बातें सुनी तो मुझे लगा कि कुछ और कहानियां सुनाएं। देखिए, ये दौर 1990 से 2005 के बीच का बिहार किस खतरनाक युग में गुजर रहा था, इस बात की आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं यदि उन दिनों को आपने जिया नहीं है। देखिए, शासन के बस में कुछ भी नहीं था, लालू यादव मुख्यमंत्री हों या राबड़ी देवी। और देखिए, यह ईमानदार सच है कि तब जिलों में एसपी जो तैनात किए जाते थे वह इसलिए तैनात नहीं किए जाते थे कि वे काबिल हैं। अपराधियों से लड़ने वाले बहादुर IPS ऑफिसर वे कोल्ड स्टोरेज में रखे जाते थे। तैनाती का पैमाना ही अलग होता था। और जो गए वे किस तरीके से काम करते थे, अपराधियों के सामने घुटने टेक देते थे। हमने कई सारे पुलिस कप्तान देखे, लेकिन आप कहेंगे कि उसी दौर में डॉक्टर अजय कुमार, राजविंदर सिंह भट्टी, कुंदन कृष्णन, नैयर हसनैन खान, निशांत कुमार जैसे तमाम एसपी भी तैनात किए गए। हाँ, लेकिन इनकी तैनाती तब होती थी, भृगु श्रीनिवासन, प्रवीण वशिष्ठ, इनकी तैनाती तब होती थी जब किसी जिले में पानी सर के ऊपर बह रहा होता था, इज्जत बचाने के लिए। हालात को नियंत्रित करना उद्देश्य था ही नहीं, यह करवा सच है और इस इतिहास को हम भूल नहीं सकते। तो देखिए, जब हम Samastipur की कहानी कहने जा रहे हैं, जब हम डायरी के पुराने पन्नों को पलट रहे हैं, हमने अपने दर्शकों की डिमांड पर, तो देखिए एक कहानी आपको बताते हैं। कई कहानियां, छोटी-छोटी कहानियां इसमें जुड़ेंगी और हालात का पता आपको चलेगा। हमने कहा अपराधियों से लड़ने लायक एसपी तैनात नहीं किए जाते थे और Samastipur की स्थिति यह हो गई थी कि यह अपहर्ताओं की राजधानी। अपहरण तो उस दौर में पूरे बिहार में हो रहे थे, लेकिन अपहरण उद्योग सबसे ज्यादा फल फूल रहा था Samastipur में। और Samastipur में ऐसे अपहर्ता गिरोह थे कि अपहरण कोई करता था, बेच किसी और को देता था, डील और कोई करता था। तो अपहर्ताओं की राजधानी Samastipur बनी हुई थी। देखिए, फिर भी दो एसपी वहां गए, और अपहरण के बाद हत्या भी। दो एसपी गए, नीरज सिन्हा जो बाद में झारखंड में डीजीपी के पद से रिटायर हुए और Paresh Saxena अभी भी सेवा में है, लेकिन अब वह दूसरे प्रकृति, दूसरे स्वभाव के IPS पदाधिकारी बन गए हैं, जिन्होंने Samastipur को ठीक करने का काम किया। लेकिन हालात कैसे थे, पहले इस बात को समझिए। हम लाल डायरी के पन्ने को पलट रहे हैं। तारीख है 20 जून उन्नीस सौ छियानवे। Samastipur के पुलिस कप्तान थे मेघनाथ राम। कैसे थे, क्या कहें, कुछ कहना ही बेकार है। लेकिन जिले के एसपी थे, जिले के मुखिया थे और अपराधियों से निपटना उनका सबसे बड़ा दायित्व था। लेकिन अपराधी उनसे डरते थे क्या? हमने तारीख बताई 20 जून उन्नीस सौ छियानवे। वे गश्ती पर निकले थे, किसी छापेमारी के लिए निकले थे और अपराधियों का होश इतना बढ़ा हुआ था, अपराधी इतने बेखौफ थे कि अपराधियों ने एसपी मेघनाथ राम पर ही फायरिंग कर दी। आपको जानकर आश्चर्य होगा, आप कहेंगे आज 28 साल बाद यह कहानी मैं कैसे आपको सुना रहा हूं। तब के दिनों में यदि आपके पास लाइब्रेरी है या आपके पास कोई पुराने जानकार हैं तो वह बताएंगे कि 20 जून उन्नीस सौ छियानवे को अपराधियों ने फायरिंग से गोलियां चलाकर Samastipur के एसपी मेघनाथ राम की टोपी ही उड़ा दी थी। सोच लीजिए कि जब एसपी साहब की टोपी अपराधी की गोली से उड़ जाए तो Samastipur की स्थिति क्या रही होगी। नंगे पांव भागे थे एसपी मेघनाथ राम। और देखिए अपराधी कितने बेखौफ थे। अपराधियों ने इसके बाद वहां के लोकल पत्रकारों को फोन किया था, अखबारों में इस बाबत खबर छपी थी, पत्र पत्रिकाओं में खबर छपी थी और आज 28 साल के बाद इसे आप खंडित नहीं कर सकते हैं। तब जब आप चुप थे तो आज कैसे इंकार कर सकते हैं कि अपराधियों ने कहा, जिन्होंने गोली चलाई थी, कि मेरा मकसद एसपी साहब को मारना नहीं था, एसपी साहब को होश में लाना था कि मेरा पीछा मत करो। सोचिए पुलिस की स्थिति क्या थी और अपराधी कितने मनभरे थे, कितने चढ़े हुए थे। तो यह एक छोटी सी बानगी आपको हमने बताई। अब देखिए उसी दौरान हम लाल डायरी के पन्नों को पलट रहे हैं, छोटी-छोटी कहानियां हैं। 28 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे की तारीख है, Samastipur की घटना है, दिन के 3 बजे की घटना है। चकौटी गांव है, वहां समाजवादी नेता रामदेव सिंह लोकल लेवल पर बहुत पॉपुलर थे। कुछ अपराधियों ने उन्हें पकड़ लिया और पकड़े जाने के बाद ऐसा नहीं हुआ कि तुरंत उनकी हत्या कर दी। अपराधियों ने रामदेव सिंह को पकड़ा, फिर एक मिठाई दुकान पर ले गए, उन्हें मिठाई खिलाई। रामदेव सिंह समझ रहे थे कि मेरी जान खतरे में है, लेकिन क्या करते, दुकान पर मिठाई खाते रहे। इसके बाद अपराधियों ने, जिन्होंने रामदेव सिंह को पकड़ा था, उन्हें उड़हुल फूल का माला पहनाया, माला पहनाकर स्वागत भी किया और इसके बाद रामदेव सिंह को चार गांवों में घुमाया गया। अपराधी रामदेव सिंह को लेकर गांव-गांव घूमते रहे और फिर एक स्कूल कैंपस में गए और यहां रामदेव सिंह को बोला कि मुंह खोलिए। उन्होंने जैसे ही मुंह खोला, मुंह में अपराधियों ने गोली मार दी, रामदेव सिंह को मौत के घाट उतार दिया। समझ सकते हैं कि हालात क्या थे, स्थितियां क्या थी, परिस्थितियां क्या थी। देखिए उन दिनों, देखिए 1990 के पहले या 1990 से 1995 के बीच भी अपराधियों का पता लगाने को, अपराधियों के बारे में जानकारी देने को, गांव में कोई अजनबी आ रहा है इसे पता करने को जो सबसे मजबूत नेटवर्क हुआ करता था वह चौकीदार और दफादार का। और जब अपहरण होते थे तो किसी न किसी गांव में ले जाकर ही जो अपहृत हुआ है उसे रखा जाता था। तो Samastipur के अपराधियों ने, कई गिरोहों ने चौकीदारों को, दफादारों को निशाना बनाया। इतनी हत्याएं की कि चौकीदार और दफादार सूचना देना, खबरी बनना भूल गए। आपको हम बानगी बताते हैं, घटना बताते हैं। 2 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे नत्थू द्वार के चौकीदार बैरागी पासवान का शरीर कई हिस्सों में छत बिछत कर दिया गया और लाश नदी में फेंक दी गई। बैरागी पासवान का कसूर क्या था? चौकीदार का कसूर क्या था? कसूर बस इतना था कि पुलिस ने अपराधी को गिरफ्तार किया था और गिरफ्तार अपराधी को जेल पहुंचाने की जिम्मेदारी बैरागी पासवान को दी गई और उसने जेल पहुंचा भी दिया। अब इतना खार खा गए अपराधी कि बैरागी पासवान को छत बिछत कर काटा और नदी में उनकी लाश बहा दी। देखिए 24 मई उन्नीस सौ पंचानवे लाल डायरी की तारीख, दफादार राम नरेश सिंह, इनकी भी हत्या कर दी गई। पहले इनका अपहरण हुआ, इनका भी कसूर क्या था? ये कैदियों को जो पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किए गए थे, जिसे अदालत ने जेल पहुंचाने का निर्देश दिया था, उन्हें जेल पहुंचाकर वापस आ रहे थे। रास्ते में इनका अपहरण हुआ और फिर हत्या कर दी गई। अब देखिए तारीख 9 जून उन्नीस सौ पंचानवे लाल डायरी की तारीख, दफादार मोहम्मद कुसुमुद्दीन की पीट पीट कर अपराधियों ने हत्या कर दी। तारीख देखिए, केवल चौकीदार और दफादार ही निशाने पर नहीं थे, जो नेतागिरी कर रहे थे वह भी निशाने पर थे। 26 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे भाजपा नेता राम बाबू सिंह और बबलू पूर्वे को अपराधियों ने उड़ा दिया, मार दिया। 25 मार्च उन्नीस सौ छियानवे तारीख, समता पार्टी के नेता, उनके बारे में और कई तरीके की शिकायतें थी, नाम प्रदीप महतो, उनकी हत्या कर दी गई। प्रदीप महतो कौन? इनकी पत्नी Ashwamedh Devi, जो बाद में कल्याणपुर से विधायक बनी, सांसद भी बनी, तो Ashwamedh Devi के पति की हत्या अपराधियों ने Samastipur में की। और देखिए, तब जूट मिल Samastipur का चल रहा था, मरा नहीं था बिल्कुल। तो जूट मिल के जो कर्मचारी होते थे वह अपराधियों के निशाने पर, अपहर्ताओं के निशाने पर हुआ करते थे। और यह आम बात थी कि जूट मिल के कर्मचारी को अगवा कर लो, उनसे फिरौती वसूलो और फिरौती ना दे तो उन्हें मार दो। जूट मिल यूनियन के नेता पृथ्वीराज चौहान की हत्या करके अपराधियों ने सनसनी फैला दी थी। तो ये हालात थे, सर पानी के ऊपर बह रहा था। लेकिन जब सरकार चेती, समझ में बात आई कि नहीं Samastipur नियंत्रण से बाहर है, तो 2000 में Paresh Saxena सख्त मिजाज IPS पदाधिकारी थे। अब स्वभाव बदला है, कई कारण हैं। तो Paresh Saxena की तैनाती हुई Samastipur के पुलिस कप्तान के रूप में, डायरेक्ट IPS. ये मेघनाथ राम नहीं थे कि अपराधियों के डर से भाग जाते, ये मेघनाथ राम नहीं थे जिन पर अपराधी गोली चला देते और इनकी टोपी उड़ जाती। Paresh Saxena करक, Paresh Saxena ने Samastipur में योगदान करते ही अपराधियों को संदेशा दिया, अंडरवर्ल्ड को बता दिया, या तो Samastipur छोड़ दो, नहीं तो दूसरा रास्ता है सुधर जाओ, और तीसरा रास्ता मेरे पास है, इसके बाद तुम्हारी क्या स्थिति होगी। गोली सिर्फ तुम्हारे पास नहीं है, गोली पुलिस के पास भी है, यदि गोली चलाओगे तो जवाब गोली से मिलेगी। तो देखिए, Paresh Saxena का यह संदेशा, Paresh Saxena का यह फैसला Samastipur के अंडरवर्ल्ड को डरा दिया और इसके परिणाम भी दिखने लगे। चार खूंखार अपराधी तो जल्दी जल्दी मारे गए, बड़े अपराधी जिन पर हाथ डालना भी कोई पुलिस वाले की बस की बात नहीं थी। देखिए, इनमें हरिश्चंद्र राय जैसा कुख्यात अपराधी, लुत्ती सिंह जैसा बदमाश अपराधी शामिल था। हरिश्चंद्र राय कौन था पता है आपको? Samastipur कोर्ट परिसर से यह छह साथियों के साथ भाग गया था और परसेप्शन यह था इस अपराधी के बारे में, हरिश्चंद्र राय के बारे में, कि कोई पुलिस वाला इसका पीछा नहीं कर सकता है, जो पीछा करेगा वह सजा भुगतेगा, क्योंकि इसके पीछे राजनैतिक संरक्षण की बात कही जाती थी। और सच में भी यह बात थी। पहले जिस पुलिस प्राधिकारी ने या जिन पुलिस प्राधिकारियों के समूह ने हरिश्चंद्र राय को गिरफ्तार किया था, उन्हें सजा मिल गई थी। गिरफ्तार करने वाले पुलिस प्राधिकारियों में शिवचंद्र सिंह थे, अतुल मिश्र थे और संजय सिंह जैसे थानेदार थे। लेकिन हरिश्चंद्र राय की गिरफ्तारी के बाद इन्हें कोल्ड स्टोरेज में डाल दिया गया था। इनका तबादला अपराध अनुसंधान विभाग सीआईडी में कर दिया गया था। तो हरिश्चंद्र राय का मन बढ़ा हुआ था, लेकिन Paresh Saxena ने हरिश्चंद्र राय को खत्म करने का प्लान किया कि सफाया करेंगे। छापेमारियां हुई, नहीं मिला, यह बाज नहीं आ रहा था। इसने फिर से अपहरण किया दिसंबर 2000 में और Paresh Saxena की एसआईटी ने, एसटीएफ ने 16 दिसंबर 2000 को इसे तब मुठभेड़ में मार गिराया जब यह Samastipur के कल्याणपुर थाना क्षेत्र के जटमतपुर गांव के चिमनी भट्टा मालिक दिलीप मिश्रा के बेटे संजीव कुमार मिश्रा को किडनैप कर भाग रहा था। तो हरिश्चंद्र राय मुठभेड़ में ढेर, और जैसे ही हरिश्चंद्र राय मारा गया, देखिए मेरा साफ मानना रहता है एक क्राइम एनालिस्ट के रूप में, यदि आप बड़े से शुरू करते हैं, सबसे बड़े सरगना को शांत करते हैं, ठंडा करते हैं, तो दूसरे जितने चिल्लर किस्म के अपराधी हैं वह डर जाते हैं, कांप जाते हैं। तो हरिश्चंद्र राय का सफाया कर दिया गया। अब देखिए सुशील कुमार सिंह उर्फ लुत्ती सिंह कितना खतरनाक था रे भाई, पूछिए मत। इसका खौफ इतना, कितने दर्जन मामले थे। हसनपुर में, सिंघिया में हत्या, लूट, अपहरण के 30 से अधिक मामले। और सिर्फ Samastipur की बात नहीं, यह बेगूसराय और Khagaria में भी जाकर अपराध करता था। तो इसका नेटवर्क, इसका गिरोह, इसके साथी बेगूसराय और Khagaria में भी। लेकिन Paresh Saxena ने कहा तुम्हें छोड़ेंगे नहीं।
तुम्हारे दिन तो अब खत्म हो गए। और इसने कैसे कैसे डराया था, देखिए, इसने डॉक्टर शैलेश कुमार का अपहरण किया था, उनके भाई जितेंद्र सिंह का अपहरण किया था, मोटी रकम वसूल ली थी और जब तक फिरौती की राशि नहीं मिली इसने डॉक्टर और उनके भाई को नहीं छोड़ा। लेकिन Paresh Saxena की हिटलिस्ट में यह शामिल था सुशील कुमार सिंह उर्फ लुत्ती सिंह। संजय सिंह की बहुत चर्चित हत्या हुई थी, यह हत्या भी लुत्ती सिंह गिरोह ने की थी। तो देखिए, अब जब Paresh Saxena ने टारगेट किया तो तारीख 14 दिसंबर 2000 रोसड़ा थाना क्षेत्र के मुरादपुर गांव में, मुरादपुर गांव के गरेरिया टोली में यह पुलिस से घिर गया। पुलिस ने कहा आत्मसमर्पण करो, इसने जवाब में गोली चलाई। Paresh Saxena ने पहले ही कह दिया था, यदि अपराधियों के पास गोली है, वह गोली चलाता है तो पुलिस की गोली भी चलनी चाहिए। पुलिस की गोली राइफल के भीतर रखने के लिए नहीं है। वह दूसरे को मारे, हमें मारे और हम शांत बने रहे, खामोश बने रहे, तो पुलिस ने जवाब दिया और लुत्ती सिंह ढेर हो गया। Samastipur का अंडरवर्ल्ड कांप गया। फिर देखिए एक रमाकांत सिंह, यह भी बहुत शातिर अपराधी, उजियारपुर के, Samastipur में ही उजियारपुर है, लोकसभा क्षेत्र है, वहां से नित्यानंद राय अभी देश के केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं। रमाकांत सिंह यह भी बहुत ही नोटोरियस क्रिमिनल था, बहुत ही खतरनाक किस्म का अपराधी, और यह नाजीपुर का रहने वाला। और इसका आतंक सिर्फ उजियारपुर में नहीं था, दलसिंह सराय में था, विभूतिपुर में था, बंगरा में था, Samastipur मुफस्सिल थाना क्षेत्र में था, अंगार घाट में था, और यह किसी से डरता नहीं था। लेकिन Paresh Saxena इसके लिए काल बनकर आए और रमाकांत सिंह गिरोह का भी सफाया Paresh Saxena के कार्यकाल में हुआ। तो जब इतने ऑपरेशंस हुए तो अंडरवर्ल्ड यह समझ गया कि अब शांत होना होगा, क्योंकि पुलिस जवाब में गोली चलानी सीख गई है। अब या तो हम शांत हो जाएं, क्षेत्र छोड़ दें, और फिर तेजी से आत्मसमर्पण होने लगे, अपहरण की घटनाएं कम होने लगी, यह खबरें कम आने लगी कि अपहर्ता गिरोहों में भी सौदेबाजी हो रही है। तब के हालात तो ऐसे थे कि अपहरण वैशाली से होता था, अपहरण दरभंगा से होता था, अपहरण बेगूसराय से होता था, अपहरण पटना से होता था और ले जाकर रखा जाता था Samastipur में, क्योंकि वहां सुरक्षित जिला था और वहां पुलिस का नेटवर्क बिल्कुल ध्वस्त हो चुका था। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि Paresh Saxena को चुनौती नहीं मिली। हमारी डायरी कहती है 21 दिसंबर 2000 मुक्तापुर जूट मिल के कर्मचारी अरुण कुमार झा अपहृत किए गए। बहुत धरपकड़ की कोशिश की जा रही थी अपहर्ताओं की, अरुण कुमार झा का पता करने की कि उन्हें किसी तरीके से जिंदा बरामद किया जा सके, लेकिन वे जीवित नहीं ढूंढे जा सके थे। 21 दिसंबर 2000 को उनकी लाश मिल गई थी और माना यह जाता है कि हत्या करने के पहले अपहर्ताओं ने अरुण कुमार झा के परिवार वालों से फिरौती की कुछ राशि भी वसूल ली थी। तो देखिए, हत्या और फिरौती की राशि कितने क्रूर थे, कितने राक्षसी थे Samastipur के अपराधी, इस बात की कल्पना कर सकते हैं। तो इस अरुण कुमार झा के अपहरण कांड में बिचौलिए की भूमिका निभाने वाले कल्याणपुर के रामसागर महतो और सुरेश कुमार सिंह भी अरेस्ट किए गए। तो Paresh Saxena ने Samastipur को शांत किया, लेकिन बिहार की स्थिति क्या थी? हम लगातार चर्चा करते हैं कि बिहार की स्थिति यह थी कि सरकार की प्राथमिकता में लॉ एंड ऑर्डर था ही नहीं। सरकार पुलिस पदाधिकारियों की तैनाती में, जिनकी तैनाती की जा रही है, उनकी काबिलियत नहीं देखी जाती थी। देखा यह जाता था कि समीकरण क्या है। और सरकार भी, हमने आपको कई नरसंहारों में, कई नरसंहारों की कहानियां बताते हुए बताया है कि किस जाति की लाश मिलने पर कौन जाता था और किस जाति की लाश मिलने पर कौन नहीं जाता था। पक्ष और विपक्ष दोनों ही उनका चरित्र दागदार था। तो आज हमने Samastipur की यह कहानी बताई, ऐसी और कहानियां हैं, हम रोज बताते ही रहते हैं। तो आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत। और चलते चलते यदि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल Khabron Ke Piche को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा। और जैसा कि हम बार-बार कहते हैं कि मेरी किसी कहानी में, देखिए, मुझसे भी मानवीय भूल हो सकती है, कोई त्रुटि हो सकती है, आपको लगता है कि कहीं कोई गलती है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और यदि कोई कहानी सुनना चाहते हैं, आपकी बातें हम सुनते ही रहते हैं, आपके संदेशों को हम पढ़ते ही रहते हैं, तो लिखिएगा, हम कोशिश करेंगे। लाल डायरी के पन्नों को पलटेंगे, जो लाल डायरी में नहीं है रिसर्च टीम को कहेंगे और वक्त लगेगा कहानी सुनाने की कोशिश करेंगे। तो आज दीजिए इजाजत, मिलेंगे कल रात 9 बजे फिर से। बहुत बहुत धन्यवाद।